60 वाले स्टूडेंट एक जगा पर ही कठा हो गए थे जहां पर अब इनके बीच में डीमन हंटिंग ग्रूप के लिए फाइनल कंपर्टिशन होने वाला था इसके बाद सैडो मास्टर इन सभी के सामने आता है और सबसे पहले वो इनको यहां तक पहुँचने के लिए कॉंग वो इनसे कहता है कि तुम अब हमें भी ज्वाइन कर सकते हो अब इसके इस बात को सुनकर सभी स्टूडेंट भी बहुत एक्साइटेड हो गये थे लेकिन तभी इसी बीच हमें यहां पर चेरी नाम की एक छोटी सी लड़की को भी देखते हैं जिसे देखने से ऐसा लग र जाएगा जिसके बाद इन सभी के बीच में पॉइंट कमपर्टीसन होने वाला है इसके बाद वो इनसे यह भी बता देता है कि एक गरूप में दस लोग होंगे और उसमें से हर एक को सेम गरूप के साथ में लड़ना होगा जिसके वजह से इनके बीच में वन और वन अधर तो फुल हैं तब वैसे सीचिवेसन में उन में से हर एक को एक पॉइंट मिलेंगे उसके बाद लास्ट में सभी 60 लोगों को उनके पॉइंट के हिसाब से रैंक मिलेगा जिसके बाद उसमें से टॉप 60 नगले राउंड के लिए एंटर करेंगे इसके बाद सैडो मास अब लोटरी को सुरू करने के लिए ready हो जाता है और वो इनसे बताता है कि जो भी same color वाले ball को पकड़ेगा वे दोनों एक group में होंगे और इसके अलावा वे लोग ball को पाने के लिए किसी भी तरीके का use कर सकते हैं लेकिन एक आदमी केवल एक ball को ही ले सकता है और फिर उसे select क करने के लिए उसके light को दबाना होगा इसके बाद shadow master lottery को सुरू कर देता है लेकिन इसके लिए इन सभी को time limit भी दिया गया था इसके बाद सभी लोग ball को लेने के लिए ready हो जाते हैं लेकिन हम देखते हैं कि यह लोग इसके दौरान एक दूसरे के साथ में fight भी कर रहे थे ताकि वो अपने पसंद वाले बॉल को लेने से दूसरों को रोक सकें। लेकिन यहाद एक साइडों मास्टर कहता है कि हंटिंग ग्रूप को बनाने के लिए केवल ताकत की जरूरत ही नहीं पड़ती। बलकि इसके अलावा धूरत बाजी और आई साइड के हार्म होने से बचने की भी जरूरत पड़ती है। और इसके अलावा इस लौटरी ड्रॉइंग की मदद से एक दूसरे के ओपनेंड को समझने का मौका भी मिल जाता है। ताकि इसके मदद से बाद में अच्छे मैचिंग वाले टीम को बनाया जा सके। इसके बाद हम देखते हैं कि बहुत से स्टूडेंट अभी भी बॉल को लेने के लिए एक दूसरे पर अटैक कर रहे होते हैं। लेकिन तभी हम देखते हैं कि एक परपल बॉल सायर के तरफ आने लगती है जिसे देखते ही अब सभी लोग पूरी तरह से हैरान हो गए थे और अगले ही पल सायर उस परपल बॉल को पकड़ भी लेती है जिसे देखते ही सभी का होस पूरी तरह से गायब हो गया था जिसक वज़ा से अभी ये लोग परपल बॉल से बचने का डिसाइड कर लेते हैं क्योंकि अगर अब इन में से किसी ने भी परपल बॉल को पकड़ लिया तब उसके वज़ा से उनको साहर के साथ में फाइट करना पड़ेगा लेकिन हम देखते हैं कि यांग बेंजाओ को साहर से को जिसकी वज़ा से यांग बेंजाओ अब हाओ चेन के उपर बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गया था और ये दोनों अभी एक दूसरे के साथ में ही फाइट करने लगे थे लेकिन हम देखते हैं कि हाओ चेन बहुत असानी से यांग बेंजाओ को हरा देता है और परपल बॉ को उसे लेने में काम्याब भी हो जाता है लेकिन तभी इसी दौरान किसी का बिष्ट पार्टनर हाओ चेन से टकरा जाता है और इसके वज़ा से उसके पास वाली परपल बॉल यांग बेंजाओ के पास में चली जाती है लेकिन अब यह देखते ही उस बिष्ट के साथ वाल वारियर थोड़ा सा परिशान हो जाता है और हाओ चेन को एक दूसरा बॉल लाकर दे देता है क्योंकि उसके पास में उस कलर वाले दो बॉल होते हैं लेकिन इस बात के लिए हाओ चेन उसे कुछ भी नहीं कहता है वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि चेरी यांग उससे बात करने की कोसिस करता है लेकिन हम देखते हैं कि चेरी बहां से चली जाती है लेकिन तभी इसी वक्ते यहां पर एक दूसरी लड़की भी आ जाती है जो कि चेरी का रास्ता रोक लेती है फिर हम देखते हैं कि उस लड़की के पास में येलो कलर बले दो बॉल थे औ कि वो फाइनल में उसके साथ में कम्पीट करना चाहती है लेकिन यह देख चेरी उसे अगली बोलती है और इस बात की वज़ा से वह लड़की इसके उपर गुसा हो जाती है और फिर वो चेरी से कहती है कि अगर यह अगली है तो क्या हुआ इसके बारे में तुम इतना चिंता कैसे कर सकती हो जिस पर चेरी कहती है कि मुझे पिंक कलर पसंद है लेकिन तब इसी वक्त पीछे से उसे एक और लड़की की अवाद सुनाई देती है जो कहती है कि यहाँ पर सबसे ताकतवर कौन है और क्या उसे यह भी पता नहीं है कि उसे कौन सा कलर का बॉल लेना चाहि लेती है क्योंकि वो सबसे ताकतवर को चैलेंज करना चाहती थी लेकिन तब ही हम देखते हैं कि यहाँ पर वो मैजिस यह ना चाहता है जो कि बहुत पहले लिसीन और हाओचें से मिला था फिर हमें पता चलता है कि वह भी परपल कलर वाले बॉल को लेना चाहता है जिसकी वज़ा से अब इन दोनों के बीच में फाइट सुरू हो जाती है फिर हम देखते हैं कि वो लड़की उस लड़के पर भारी पर रही थी लेकिन इसके बाद भी लड़का उसके सामने हार मानने के लिए रेडी नहीं होता और इसके बाद वो भी इसका सामना करने का डिसाइ करने लगते हैं लेकिन तभी इसी बीच वो लड़का लड़की के उपर भारी पड़ते हुए नजर आता है और फिर वो बहुत असानी से उस परपल बॉल को भी ले लेता है लेकिन फिर भी यहाँ चीज उसके लिए इतनी भी आसान नहीं होने वाली थी क्योंकि हम देखते है कि लड़की भी उसके सामने हार मानने के लिए रेडी नहीं होती है और इसलिए वो तुरंत ही उसके उपर अटैक करके परपल बॉल को दूर कर देती है अब इसके वज़ास से फिर से इन दोनों के बीच में लड़ाई सुरू हो जाती है और ये दोनों एक दूसरे के रो लड़की के उपर पाउरफुल अटैक करना सुरू कर देता है लेकिन हम देखते हैं कि लड़की इस बार उसे हराने में काम्याब हो जाती है और फिर वो तुरंत परपल बॉल को लेने के लिए चली जाती है लेकिन तभी लड़का बिलकुल ठीक समय पर उसके सामने आ जात है और परपल बॉल को लेने में काम्याब हो जाता है इसके बाद वह लड़की से काने लगता है कि यहाँ परपल बॉल मेरा है और इसलिए अब कभी दूसरी बार हम एक दूसरे के साथ में फाइट करेंगे अब इस परपल बॉल को पाने की वज़ाज से वो बहुत ही पूसता है कि डेविल ट्राइब से लाया हुआ या चाय कैसा है जिसके बाद हम देखते हैं कि उन दोनों को भी लिन सिन की या चाय बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही थी और अब इसकी वज़ाद से वह दोनों भी फाइट नहीं करना चाहते थे लेकिन तभी इसी वक्त दूसरे के अच्छे दोस्त भी बन गए हैं लेकिन असल में लिन सिन इस तरीके का यूज करके बॉल को लेने वाले हर एक हॉल के बारे में जाना चाहता है ताकि असा करके वह अपने ओपोनेंट के बारे में जान सके इसलिए अब उसे भी पता चल गया है कि सायर कोई सिंप में परपल बॉल होता है अब इसे देखते ही लिन सीन बहुत ज़्यादा डर जाता है और फिर लिसीन से कहने लगता है कि मैं तुम्हारे टीम में नहीं जाना चाहता लेकिन इसके बाद वो इन सभी के सामने अपने मैजिक के बारे में दीखाना सुरू कर देता है फिर अमें पता चलता है कि लिसीन ने दो लोगों को आपस में बात करते हुए सुना था कि मैजिक पैलेस के चैंपियन के पास में अनभीलिवेबल ताकत है लेकिन उसके साथ में फाइट करते वक्त हर समय उसके उपर अटैक करने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ेगी जिसकी वज़ा अब इसानी से वह अपने ओपने को बहुत असानी से हरा देगा लेकिन लिसीन लिन सीन के ऐसे रियक्शन को देख थोड़ी सी हैरान हो गई होती है और इसके बाद वह सोचने लगती है कि वो तो इतना ज्यादा पाउर्फुल नजर नहीं आता है इसके बाद लिंसीन लिसीन को मना करने की अपनी पूरी कोसिस करता है लेकिन हम देखते हैं कि लिसीन बहुत ही चलाकी से परपल बॉल को उसके हाथ में रख देती है जिसके बारे में पता चलने पर लिंसीन बहुत ही ज़्यादा डर गया था और अब इसे ऐसा लगने लगता है कि इसका गेम पूरी तरह से खतम होने वाला है क्योंकि अभी इस परपल बॉल के वज़ा से उसे सबसे पाउर्फुल करता है कि अभी बी उसके पास में कुछ नहीं बचा हुआ है जिसका इस्तिमाल करके वह इस बॉल को दूसरे के साथ मैं चेंज कर देगा